म्यूचुअल फंड्स और शेयर्स की तरह भविष्य में आपके सभी तरह के insurance demat फॉर्म में होंगे और इंश्योरेंस पॉलिसी रिपोजिटरी के पास जाएगी। इंश्योरेंस रेगुलेटर IRDAI अपने इस महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है। आ, क्या है insurance demat फॉर्म और कैसे ये काम करेगा, इसका ज्यादा जानकारी लेते हैं मेरे सहयोगी और हमारे संवाददाता अनुराग शाह से। अनुराग, बताइए क्या तैयारी है सरकार की और demat जैसा insurance के लिए लाने के पीछे आइडिया क्या है?
देखिए, हाल के दिनों में जो IRDAI है कई सारे बड़े बदलाव कर रहा है insurance सेक्टर के अंदर, तो उसी कड़ी में एक बड़ा महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है जिसमें जो नई पॉलिसी आएगी, इंश्योरेंस पॉलिसी आएगी, वो सीधा आपके demat फॉर्म में ही आपको मिलेगी, आपके demat जो रिपोजिटरी है वहां पर जाएगी। अभी तक जैसे आप जो शेयर खरीदते हैं तो सीधा आपके demat account में शेयर जाते हैं, तो उसी तर्ज पे ये होगा। हालांकि insurance के अंदर भी रिपोजिटरी है जहां पर आप अपनी पॉलिसी को जमा करा सकते हैं, फिजिकल फॉर्म में नहीं, ई insurance के तौर में। लेकिन ये जो प्लान है IRDAI का, वहां पर जो भी insurance की पॉलिसी होगी वो सीधे demat के अंदर जाएगी, रिपोजिटरी के पास जाएगी और इसके अंदर आगे चल के आपको किसी भी तरह के बदलाव करने हैं पॉलिसी के अंदर, नॉमिनी चेंज करना है या फिर जब पॉलिसी मैच्योर होगी तब आपको उसका रिडम्पशन करना है, तो ये सारी चीजें जो है वो demat फॉर्म के अंदर होगी, तो डिजिटली आप कर पाएंगे। तो इसके पीछे एक बड़ी सोच ये है। इसके अलावा एक और जो प्लानिंग की जा रही है कि जो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी होगी उसको आपके बैंक account से लिंक कर दिया जाए, तो भविष्य में जो भी आप insurance लेंगे, हेल्थ insurance, लाइफ insurance, अपना मोटर insurance, तो वो आपके बैंक account के साथ लिंक होगा। तो उससे एक चीज ये होगी कि insurance कंपनी को आपकी सारी जो डिटेल्स है, केवाईसी से जुड़ी हुई डिटेल्स मिल जाएगी और जो कुछ फ्रॉड्स होते हैं, फर्जीवाड़ा होता है insurance में, वो उस पर लगाम लग पाएगी और ज्यादा डिटेल्स insurance कंपनी को मिल पाएगी। इसके अलावा अभी तक हम देखते हैं कि लाइफ insurance के अंदर केवाईसी जरूरी होती है क्लेम्स के दौरान, लेकिन जो हेल्थ insurance लेते हैं, आप मोटर insurance लेते हैं, वहां पर केवाईसी जरूरी नहीं है। एजेंट वगैरह जो अपने फोन नंबर डाल देते हैं, आपका नंबर नहीं डालते, लेकिन वहां पर भी अब ई केवाईसी को जरूरी करने जा रहा है insurance रेगुलेटर, जिससे जो पॉलिसी होल्डर्स है, ग्राहक है, उनकी तमाम जानकारी जो है वो रेगुलेटर के पास, insurance कंपनी के पास रहेगी, जिससे insurance कंपनियों को ग्राहक का पूरा डेटा मिल पाएगा, सारी जानकारी मिल पाएगी, क्लेम सेटलमेंट से लेके और तमाम जो बाकी प्रक्रिया है उसको आसानी से किया जाता है। तो काफी बड़ा डेवलपमेंट होगा ये insurance सेक्टर के अंदर, जहां पर आपकी जो पॉलिसी है वो demat फॉर्म में होगी, आपके बैंक account के साथ इंश्योरेंस पॉलिसी को, पॉलिसी को लिस्ट लिंक किया जाएगा, तमाम तरह की पॉलिसी को बैंक account के साथ लिंक किया जाएगा।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। और ये पहले से कहा भी जाता रहा है, जो जानकारी उनकी ओर से, कि जो demat है उसका तो पूरा कॉन्सेप्ट ही डीमेटलाइजेशन के लिए है। उसमें आपकी तमाम तरह की जो होल्डिंग्स हैं, इन्वेस्टमेंट जो है, shares, bond, government securities, mutual fund, उसमें insurance भी आता था। अब ये बाकायदा उसके लिए एक तैयारी करने की कोशिश की गई है। बहुत बहुत शुक्रिया अनुराग इस तमाम जानकारी के लिए। और।